नमस्कार दोस्तों, ज्ञान सागर चैनल में आप सबका स्वागत है। वैसे तो दूध को बैलेंस डाइट कहा जाता है। दूध में ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जिससे हमारे शरीर का पूर्णतः विकास हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, नवजात शिशु कुछ और आहार नहीं लेते, बल्कि दूध के साथ ही उनका विकास होता है और उनका पालन पोषण होता है। यानी कि एक तरह से कहा जाए तो दूध हमारे लिए सर्वोत्तम आहार है। दूध पीना हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। दूध पीने से हमारे स्वास्थ्य को कई सारी लाभ मिलती हैं तथा कई सारी बीमारियों से हम दूर रहते हैं। कभी-कभी यही दूध हमारे लिए काफी हानिकारक साबित होता है, परंतु जो एक बैलेंस डाइट का खिताब अपने नाम पर रखता है वह हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक क्यों है? किस परिस्थिति में दूध पीना हमारे लिए जहर जैसा हो जाता है, इस बारे में हम बात करते हैं। आज हम कुछ इन बातों पर चर्चा करेंगे जिनके खाना या पीने के बाद यदि हम दूध का सेवन करते हैं तो वह हमारे लिए जानलेवा भी साबित हो सकता है। मछली हमारे स्वास्थ्य के लिए एक जरूरी आहार होता है। मछली में कई ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो हमारे शरीर के लिए काफी फायदेमंद होते हैं, परंतु यदि मछली खाने के बाद दूध का सेवन किया जाए तो यह हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हानिकारक साबित हो सकता है। मछली खाने के बाद दूध का सेवन न करने के पीछे कोई साइंटिफिक रीजन नहीं है, परंतु ऐसा माना जाता है कि यदि मछली खाने के बाद दूध का सेवन किया जाएगा तो यह हमारे पाचन तंत्र को प्रभावित करता है। इस वजह से फूड पॉइजनिंग या पेट में दर्द, इन सारी दिक्कतों से सामना करना पड़ सकता है। इसके साथ साथ हमें स्किन एलर्जी से भी दो चार होना पड़ सकता है। इसलिए कहा गया है कि मछली खाने के बाद दूध का सेवन नहीं करना चाहिए। दूध और दही हमारे शरीर के लिए जबरदस्त फायदेमंद होते हैं। दूध का अपना महत्व है, दही का भी अपना महत्व है, परंतु दोनों यदि एक साथ खाया जाए तो हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक साबित हो सकते हैं। अथवा दूध खाने के बाद दही या दही खाने के बाद दूध का सेवन करना भी हमारे स्वास्थ्य के ऊपर विपरीत असर डाल सकता है। इसके अंतर्गत हमें या तो पेट दर्द होगा, पाचन क्रिया गड़बड़ होगी या उल्टी जैसी बीमारियों से सामना करना पड़ सकता है। अतः कहने का तात्पर्य यह है कि दही के बाद दूध का सेवन नहीं करना चाहिए। खट्टे फलों के सेवन के बाद भी दूध का सेवन नहीं करना चाहिए। ऐसा करने पर उल्टी जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। अतः कहा गया है कि यदि आप खट्टे फलों का सेवन कर रहे हैं तो उसके दो घंटे के बाद ही दूध पी सकते हैं। उड़द की दाल के सेवन के बाद भी दूध नहीं पीना चाहिए या दूध का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि उड़द की दाल और दूध एक दूसरे के जबरदस्त विपरीत हैं। उड़द की दाल और दूध का कुछ अंतराल के बाद सेवन करना या एक साथ सेवन करना हमारे स्वास्थ्य को गंभीर नुकसान पहुंचा सकता है। दोनों का एक साथ सेवन करना या कुछ अंतराल के बाद सेवन करने से पाचन तंत्र गड़बड़ होना, उल्टियां आना, जी मिचलाना, शरीर का भारी होना तथा शरीर में दर्द जैसे बीमारियों से हमें दो चार होना पड़ सकता है। अतः जब भी उड़द की दाल खाए उसके दो तीन घंटे के बाद ही दूध का इस्तेमाल करें। इस तरह के खाद्य पदार्थों के बाद या साथ में दूध का सेवन न करें। आप तो ध्यान रखें ही, साथ ही अपने परिवार के सारे सदस्यों के ऊपर यह सुनिश्चित कर लें कि यह चीजें खाने के बाद वह दूध का सेवन न करें। दोस्तों, इन स्थितियों में दूध हमारे लिए जहर और जानलेवा साबित हो सकता है। अतः यह खाद्य पदार्थों के बाद दूध का सेवन करने से बचें तथा स्वस्थ रहें। इसी के साथ आपसे आज्ञा लेती हूँ। नमस्कार। और हाँ दोस्तों, इस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें।